आपके पास realme gt 6 series का कोई भी फ़ोन है तो यहाँ पे आप फ़ोन को रीसेट कैसे कर सकते हैं, यानी कि factory data reset कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए आप सेटिंग पे जाएंगे, इस टाइप से ऑप्शन देखने को मिलेगा, स्क्रॉल कर लेंगे और यहाँ factory data reset करने के लिए आप एडिशनल सेटिंग पे क्लिक कर लेंगे। स्क्रॉल करना है, यहाँ पे आपको बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन है, इस पे क्लिक करना है, reset phone क्लिक कर लेंगे। अब erase all data का ऑप्शन है, क्लिक कर लेना है आपको। जो भी आपके फ़ोन का लॉक है वो एंटर कर लेंगे, ठीक है। अब erase all data पे आपको क्लिक करना है। फाइनली एक बार और पूछेगा, तो जैसे ही आप इस पे रेड वाले बटन पे क्लिक कर देंगे ना, अभी तो मैंने छोड़ दिया, जैसे क्लिक करेंगे वैसे ही आपका फ़ोन जो है स्विच ऑफ होके ऑन होगा। वेट कर लेंगे ऑन होने का, ठीक है। आपका पूरा डेटा क्लियर हो जाएगा, पूरा फ़ोन जैसा नया परचेज़ किया था वैसा हो जाएगा। बस ऑन होने तक इसमें कोई भी बटन आपको छेड़ना नहीं है ऑन करने के लिए, आपको बस वेट करना है ऑन होने का। फ़ोन में चार्ज आपका थर्टी परसेंट से ऊपर ही होना चाहिए, वरना फ़ोन ऑन होने में ना दिक्कत आ सकती है, क्योंकि ऑन होने के लिए वो पाँच दस मिनट का टाइम लेता है, बैटरी भी खर्च होती है। तो ऐसा ना हो कि फ़ोन आपका ऑफ रह जाए गलती से, तो फिर आप सोचोगे कि भाई क्या हो गया, फ़ोन में दिक्कत आ गई। तो ऐसे करके आप डिलीट कर लेंगे सारा डेटा इस पर क्लिक करके, ठीक है। फ़िलहाल के लिए मैं बैक कर लेती हूँ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।